अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा लेसन नंबर टेन हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये इस वाले लेसन में हम इम्पोर्टेंट वर्ब्स ही देखेंगे, जैसे लेसन नंबर नाइन में देखे थे। तो आप यूँ समझ लें लेसन नंबर नाइन का जो है वो सेकंड पार्ट इसको समझ लें। तो हम अपना एक दफ़ा पहले वाले लेसन का रिव्यू कर लेते हैं। पिछले लेसन में हमने ये वाले कुछ वर्ब देखे थे, ser, estar, falar, ver, ter, comer और poder। ठीक है, इसी तरह के वर्ब्स होंगे, सेम वही वाला मेथड होगा, सिर्फ वर्ब चेंज होंगे, उसी तरह एक्सरसाइज होगी। जिस तरह जिसको लेसन नंबर नाइन समझ आ गया वो लेसन नंबर टेन भी इजीली कर सकता है। तो पार्ट सेकंड इम्पोर्टेंट वर्ब जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ब है दार, टू गिव। इंग्लिश में गिव हम यूज़ करते हैं किसी को देना। नेक्स्ट वर्ड है सबेर, टू नो यानी जानना। नेक्स्ट है कोनेसेर, टू नो यानी इसका मायने भी जानना है। सबेर और कोनेसेर दोनों का मायने नो है यानी जानना। अब इसमें जो है वो एच साइलेंट है। पुर्तगीज़ी में एच वहाँ वहाँ साइलेंट होता है जहाँ वो ज्वाइंट हो रहा हो सी, एस और एल के साथ, उन वाले वर्ड में एच जो है वो साइलेंट रहता है। Conhecer, to know. Dizer, to say यानी कहना। करेर, टू वांट चाहना, वांट मीन चाहना। इस वाले वर्ड में यू साइलेंट है इसलिए हम इसे करेर पढ़ेंगे। Partir, to leave, leave mean छोड़ना। लीव के अलावा हम यहाँ पे ब्रेक यानी तोड़ना, इस टाइप के वर्ड भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। एर, टू गो यानी जाना। Abrir, open, to open mean खोलना। अब हम वर्ब कॉन्जुगेशन करेंगे, जिस तरह पहले ए आर ई आर वाले भी की थी, आज के वर्ड जो हैं वो आई आर वाले हो सकते हैं। कुछ आई आर से करेंगे, रेगुलर इरेगुलर वर्ब्स देखेंगे और इसकी एक्सरसाइजेज भी देखेंगे। अब ये आपके सामने आई आर का रूल है, जिस तरह हमने ए आर और ई आर का किया तो इसमें ओ, ऐश, ई, आई मुश, एज और इम। ठीक है, वही वाला मेथड होगा। Conjugate verb ending in I R. We need to take the infinitive of verb, delete the ending and then add the conjugate specifically uh, for verb ending in IR. वही वाले काम हमने करना है, एक वर्ब हमने लेना है, उसकी एंडिंग के लास्ट टू वर्ड को डिलीट करना है और जो हमारा फार्मूला है उसको पुट करते जाना है, तो हमारा सेंटेंस जो है वो बनता जाएगा और अकॉर्डिंग टू पर्सन हम अपने सेंटेंस को चेंज करेंगे।
इस टेबल के अकॉर्डिंग सिर्फ रेगुलर वर्ब ही हम कॉन्जुगेट करेंगे और उनके लिए ही सिर्फ ये वाला फार्मूला होगा। जो इरेगुलर होंगे उसका हम अलग से डिस्कस करेंगे, जो एक या दो वर्ड पर होते हैं तो उसका एंडिंग हटा देते हैं तो हमारे पास या तो एक वर्ड बचता है या एक भी नहीं होता, तो उसके लिए थोड़ा सा अलग होता है, याद रखने वाला होता है। बाकी ये सारे फिर भी मिलते जुलते हैं, ए आर, ई आर और आई आर वाले। पहला वर्ब हमारे पास है partir, to leave और ब्रेक। तो अब हम आई आर हटाकर अपना फार्मूला का जो वर्ड है वो इसमें पुट करते रहेंगे। Eu parto, tu partiste, ele, ela parte, nós partimos, vós partais, ele, elas partem। ठीक है, ये एक रेगुलर वर्ब की एग्जांपल आपके सामने है। रेगुलर वर्ब आई आर हटाना है और ये वाले वर्ड जो रेड कलर में आपको लिखे नज़र आ रहे हैं ये वाले पुट करते रहना है इसमें। नेक्स्ट वर्ब हमारे पास है रेगुलर वर्ब है abrir, to open, eu abro, tu abres, ele, ela abre, nós abrimos, vós abris, ele, elas abrem। I open, you open, he, she opens, we open, you all open, they open। ठीक है, कोई भी हम सेंटेंस बनाएंगे तो वो सेंटेंस हमारे इस तरह साउंड करेंगे। अभी हमने एक वर्ड पढ़ा, पढ़ा था ir, to go. हमारा सेंटेंस ये था कि वर्ब कॉन्जुगेशन जो वर्ब है उनकी एंडिंग हटानी है हमने लास्ट टू आई आर। अब ये तो खुद एक वर्ड जो है वो आई आर है, तो जब हम इसको हटा देंगे तो इसके लिए हमारे पास ये बचेगा वॉश, वॉइश, वॉय, वैमुश, आइडिश, वाउ। ठीक है, तो ये एक इरेगुलर वर्ब है, इसका लास्ट हमने एंडिंग डिलीट की, तो इस तरह इसे कॉन्जुगेट किया जाएगा। लेसन नंबर नाइन की तरह ये एक्सरसाइज है और एक्सरसाइज जो है ये बहुत अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए कि हम टेस्ट करें अपने आप को कि हमें कितनी समझ आई है, कितने वर्ड हमारे जहन में रह गए हैं। तो इसको आप ख़ुद समझने की कोशिश किया करें कि ये कैसे आया। उन्होंने I, he, they, she, we, go, इन सब के उन्होंने वर्ड लिखे हुए हैं पुर्तगीज़ी लैंग्वेज में। अब आपने open, goes, leave, opens, go और लीव का वर्ड आपने लगाना है और इस एक्सरसाइज को फिल कर लेना है। मैं इसके आंसर दिखा देती हूँ, मगर आई सजेस्ट कि आप इसको खुद फिल करें, उसके बाद ही इसके आंसर्स देखें।
I open, eu abro, he goes, L L Y, they leave, elas partem, she opens, ela abre, we go, nós abrimos, you leave, tu partiste. आपने पिछले जो एक्सरसाइज जो भी हमने की है, इससे पहले एक्सरसाइज से पहले जो भी हमने वर्ब्स देखे हैं और बनाए हैं, बिल्कुल सेम ये उसी उन्हीं को देखकर बनेंगे। अगर आपके माइंड में होंगे तो आपको मिनट लगेगा इस एक्सरसाइज को फिल करने में। पहले आपने फिल करना है, उसके बाद ही इसके आंसर्स देखने हैं। अब आपके सामने एक टेबल है, उनमें एक एक वर्ड दिया हुआ है जो एंड होता है ए आर पे, ई आर पे और आई आर पे। Andar, walk, correr, run, abrir, to open. ठीक है, ये अभी हमने वर्ड पढ़े हैं, ए आर भी पढ़ा, ई आर भी पढ़ा और आई आर भी पढ़ा। इनको कैसे कॉन्जुगेट करना है ये सारे रेड में आपके पास लिखे हुए हैं कि ये वाले वर्ड्स किस तरह बनेंगे। ए आर वाले वर्ड की हम एंडिंग हटाएंगे तो क्या क्या लगाना है, ई आर की एंडिंग्स हम डिलीट करते हैं तो हमारे पास क्या जो बचेगा, स्टैम्प वर्ब जो हमारी बचेगी, उसके बाद हमने इनको कॉन्जुगेट करना है। इसी तरह आई आर वाले भी हैं। ठीक है, ये एक पूरा टेबल है, आपको पिछला लेसन भी इसको देखकर रिवाइज़ हो जाएगा, आपको फ़र्क पता लग जाएगा कि इन तीनों टेबल्स में क्या फ़र्क है, कहाँ लफ्ज़ों में डिफरेंस आया है और इसका जो है वो सेंटेंस चेंज हो जाता है जिस तरह। एक और एक्सरसाइज है for your test. They walk, you all run, I open, we walk, you run, he opens. Walk, run, open, walk, run, opens. इनकी अब आपने पुर्तगीज़ी अपने पीछे वाली एक्सरसाइज में अगर आपके पास रिटन फॉर्म में है तो और भी अच्छी बात है, लिखी हो तो याद रहेगी। तो आप इसको एक दफ़ा खुद बना कर देखें, उसके बाद इसके आंसर देखें। ये इस एक्सरसाइज के आंसर हैं, आप अपने आंसर्स के साथ इन्हें मैच कर लें कि ये बिल्कुल ठीक है, कोई गलती है तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम ठीक हो सकता है, लेकिन पहले ख़ुद लिखें, अपने आंसर्स खुद जहन में ला के लिखें कि यहाँ पे कौन सा वर्ब हमने किस अकॉर्डिंग टू पर्सन हमने चेंज करके कौन सा वर्ड लगाना है और यहाँ पर क्या आएगा। आज की वीडियो यहीं तक है। आम, आज हमारी रिवीजन में हमने यही वाले वर्ब देखे थे, dar, saber, conhecer, dizer, querer, partir, ir और abrir। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम अपना नेक्स्ट लेसन पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।